नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
रांची में आयोजित होने वाली राष्ट्रीय स्कूली खेल प्रतियोगिता स्थगित। राजधानी रांची में school games federation of India की ओर से होने वाली राष्ट्रीय स्कूली खेल प्रतियोगिता को Jharkhand विधानसभा चुनाव के मद्देनजर स्थगित कर दिया गया है। शिक्षा विभाग की मेजबानी में चार खेलों, एथलेटिक्स, हॉकी, टेनिस और साइकिलिंग प्रतियोगिता रांची के अलग अलग स्टेडियमों में दिसंबर में प्रस्तावित थी। बता दें, नवंबर में आसन्न विधानसभा चुनाव की तैयारी के कारण प्रतियोगिताओं की तैयारियां प्रभावित हो रही थी। इसी को देखते हुए आयोजक Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद ने एसजीएफआई प्रबंधन से प्रतियोगिता स्थगित करने का आग्रह किया था, जिसे स्वीकार कर लिया गया है। ईसीआई का निर्देश, एग्जिट पोल करने वालों की खैर नहीं। Jharkhand विधानसभा चुनाव के दौरान कोई भी व्यक्ति प्रिंट मीडिया या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया किसी प्रकार का सर्वेक्षण प्रकाशित नहीं कर पाएंगे। चुनाव आयोग ने इस संबंध में सख्त निर्देश जारी किए हैं। मंगलवार को चुनाव आयोग ने इस संबंध में एक अधिसूचना भी जारी की है। भारत निर्वाचन आयोग की ओर से जारी इस अधिसूचना में कहा गया है कि Jharkhand में 15 अक्टूबर को विधानसभा चुनाव की तारीखों की घोषणा हुई है। इसके साथ ही राज्य में आदर्श आचार संहिता लागू हो गई है। चुनाव आयोग ने representation of the people act उन्नीस सौ इक्यावन सेक्शन 126 के तहत यह निर्देश दिया है कि कोई भी व्यक्ति या संस्थान किसी भी रूप में चुनाव के परिणाम से जुड़ा एग्जिट पोल प्रकाशित नहीं करेंगे। चुनाव आयोग ने कहा है कि आम चुनाव या विधानसभा चुनाव के मामले में मतदान की पहली तारीख से लेकर आखिरी दिन के मतदान के आधे घंटे बाद तक किसी भी प्रकार के एग्जिट पोल पर रोक रहेगी। वहीं उपचुनाव के मामले में मतदान शुरू होने से लेकर मतदान खत्म होने के आधे घंटे बाद तक किसी भी प्रकार के एग्जिट पोल प्रकाशित नहीं किए जा सकेंगे। चुनाव आयोग ने स्पष्ट कहा है कि जनप्रतिनिधित्व कानूनों का उल्लंघन करने वालों के खिलाफ कानूनी प्रावधान के तहत सख्त कार्रवाई की जाएगी। Jharkhand मौसम में बदलाव, झमाझम बारिश। Jharkhand की राजधानी रांची में मंगलवार को मौसम के मिजाज बदला और झमाझम बारिश हुई है। दोपहर बाद मौसम ने करवट ली है और बारिश होने लगी है। बता दें, येलो अलर्ट जारी कर बुधवार को भी कहीं कहीं हल्के से मध्य दर्जे की बारिश होने की संभावना जताई गई है। Jharkhand के गढ़वा, गिरिडीह और कोडरमा जिले के कुछ भागों में अगले कुछ घंटों में मौसम का मिजाज बदल सकता है। गरज के साथ बारिश हो सकती है। इस दौरान वज्रपात की भी आशंका है। मौसम विभाग ने इसे लेकर येलो अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि राज्य के दक्षिणी भागों में अगले दो से तीन दिनों के दौरान अधिकतम तापमान में धीरे धीरे दो से तीन डिग्री की वृद्धि हो सकती है, जबकि शेष भागों में कोई बड़े बदलाव की उम्मीद नहीं है। वहीं 30 अक्टूबर को Jharkhand के दक्षिणी मध्य एवं निकटवर्ती उत्तर भागों में कहीं कहीं हल्के से मध्य दर्जे की बारिश हो सकती है।
जेएमएम प्रत्याशी मंगल कालिंदी पर चुनाव आयोग ने दिया जांच का आदेश। जुगसलाई से झामुमो प्रत्याशी मंगल कालिंदी एक बड़ी मुसीबत में फंस सकते हैं। उन पर आचार संहिता उल्लंघन का आरोप लगा है। भाजपा नेता अंकित आनंद ने केंद्रीय चुनाव आयोग और Jharkhand राज्य चुनाव आयोग में शिकायत दर्ज कराई थी। इसी आधार पर चुनाव आयोग ने जांचोपरांत कार्रवाई करने का निर्देश दिया है। बता दें, भाजपा नेता अंकित आनंद का कहना था कि 26 अक्टूबर को मंगल कालिंदी ने टाटा नगर स्टेशन के पास शिव मंदिर में राजनीतिक बैठक की, जहां पार्टी कार्यकर्ताओं और स्थानीय मतदाताओं को मिठाई के पैकेट बांटे गए। उन्होंने मांग की है कि पैकेट में पैसे, मिठाई या कुछ और था, इसी जांच होनी चाहिए। इस आज का वीडियो भी मुहैया कराया गया है। इससे पहले मंगल कालिंदी के खिलाफ उम्र को लेकर अंकित आनंद ने आयोग से शिकायत की थी। Jharkhand में दीपावली को लेकर सत्रह अरब तक का कारोबार। दीपावली को लेकर बाजार सज चुके हैं। बाजार की रौनक और ग्राहकों की भीड़ देख दुकानदार भी उत्साहित हैं, इसलिए वे भी तैयारियों में कोई कमी नहीं छोड़ रहे। इधर federation of all India traders ने इस दीपावली के दौरान देश भर में बढ़िया बिजनेस का अनुमान लगाया है। कैट के मुताबिक इस साल दीपावली पर देश भर में चार पॉइंट दो पाँच लाख करोड़ रुपए के कारोबार होने का अनुमान है। देश की राजधानी दिल्ली में पचहत्तर हजार करोड़ रुपए, जबकि Jharkhand में करीब ग्यारह सौ से लेकर सत्रह सौ करोड़ का कारोबार अनुमान लगाया जा रहा है। वहीं अकेले रांची में सभी सेक्टर के थोक व खुदरा व्यापार में 450 से 550 करोड़ से ज़्यादा के कारोबार की उम्मीद है। बता दें, दीपावली के मौके पर सबसे ज़्यादा खरीद सोने और चांदी की होती है। बीते 10 साल में सोने ने तीन गुना रिटर्न दिया है। Jharkhand से यूपी बिहार के लिए चलेगी स्पेशल ट्रेन। त्यौहार में भारी भीड़ को देखते हुए भारतीय रेलवे ने Jharkhand से यूपी और बिहार के लिए स्पेशल ट्रेन चलाने वाली है। रेलवे ने ट्रेन संख्या जीरो आठ छः दो नौ Ranchi Gorakhpur Ranchi festival special train चलाने का निर्णय लिया है। बता दें, ट्रेन संख्या जीरो आठ छः दो नौ रांची गोरखपुर स्पेशल तीस अक्टूबर से तेरह नवंबर तक चलेंगी। रांची से यह ट्रेन शाम चार बजकर पचास मिनट पर रवाना होगी और अगले दिन सुबह ग्यारह बजकर तीस मिनट पर गोरखपुर पहुंचेगी। वहीं ट्रेन संख्या जीरो आठ छः तीन zero Gorakhpur Ranchi special train इकतीस अक्टूबर से चौदह नवंबर तक चलेगी। यह ट्रेन गोरखपुर से दोपहर तीन बजकर तीस मिनट पर रवाना होगी और रांची अगले दिन सुबह नौ बजकर पच्चीस मिनट पर पहुंचेगी। जेएमएम ने गढ़वा बीजेपी प्रत्याशी सत्येंद्र तिवारी का नामांकन रद्द की मांग की। झामुमो के केंद्रीय महासचिव सह प्रवक्ता सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि Jharkhand मुक्ति मोर्चा की ओर से मुख्य चुनाव आयुक्त को पत्र लिखकर गढ़वा से बीजेपी प्रत्याशी सत्येंद्र नाथ तिवारी का नामांकन रद्द कराने की मांग की गई है। पत्र में कहा गया है कि सत्येंद्र नाथ तिवारी ने नामांकन पत्र में आधी अधूरी जानकारी दी है, इसलिए उनका नामांकन रद्द किया जाए। झामुमो ने 24 घंटे में कार्रवाई करने की मांग की है। वे झामुमो के कार्यालय में पत्रकारों से बातचीत कर रहे थे। झामुमो नेता सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि Jharkhand मुक्ति मोर्चा को कानून पर पूरा भरोसा है। इस भरोसे के साथ वे मांग करते हैं कि चुनाव आयोग निष्पक्ष कार्य करे और बीजेपी प्रत्याशी सत्येंद्र नाथ तिवारी के नामांकन पत्र की जांच कर अपना निर्णय ले।
गिरिडीह से बाइक चोर गिरोह का पर्दाफाश। गिरिडीह के देवरी थाना क्षेत्र के जलखरियोडीह में मां डिजिटल स्टूडियो वस्त्रालय सह श्रृंगार स्टोर में हुई लूट के मामले में तीन अपराधियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। पकड़े गए अपराधियों के पास से लूटा गया जेवरात में चांदी का पायल, एक अंगूठी, बलिया, सोने का नथिया व मोती का एक माला को तथा लूट की घटना में इस्तेमाल एक बाइक भी बरामद किया गया है। खोरी महुआ के एसडीपीओ राजेंद्र प्रसाद ने बुधवार को देवरी थाना में प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित कर उक्त जानकारी दी है। बता दें, गिरिडीह के डीएसपी राजेंद्र प्रसाद ने बताया है कि हीरोडीह थाना की पुलिस के द्वारा कांड संख्या एक सौ इकतीस बाई चौबीस के तहत बाइक चोर सरगना को पकड़ा गया था। साधु बनकर महिलाओं से जेवर ठगने वाले दो गिरफ्तार। रांची के चुटिया पुलिस ने साधु के वेश में महिलाओं वृद्धों से ठगी करने वाले गिरोह के दो सदस्य हरियाणा निवासी सागर और साउथ वेस्ट दिल्ली निवासी रविनाथ को गिरफ्तार किया है। उनके पास से सोने जैसी दिखाई पड़ने वाली मोती जड़ी अंगूठी, फूल की डिजाइन बनी एक अन्य अंगूठी और छब्बीस सौ पचास रुपये बरामद किए गए हैं। एसएसपी चंदन कुमार सिन्हा ने सोमवार को बताया है कि 27 अक्टूबर को चुटिया थाना के पंचवटी चौक में दो ठगों को साधु के वेश में श्री यमुना अपार्टमेंट निवासपुर निवासी महिला श्वेता सिन्हा से पैसा एवं सोने की चेन आदि ठगने का प्रयास करते समय पकड़ा गया था। पूछताछ करने पर दोनों ने साधु के वेश में लोगों को जादू टोना एवं सांप आदि का भय दिखाकर ठगी करने की बात स्वीकार की थी। साहेबगंज में पाँच लाख रुपए जब्त। Jharkhand विधानसभा चुनाव 2024 के लिए साहेबगंज जिला प्रशासन द्वारा बनाए गए शिवानीपुर चेक पोस्ट से मंगलवार की सुबह जांच के दौरान एक चार पहिया वाहन से करीब दो लाख रुपए बरामद किए गए हैं। वहीं राधानगर घाट पर बनाए गए चेक पोस्ट से दोपहर करीब चार बजे एक व्यक्ति से तीन लाख रुपए बरामद किए गए हैं। विधानसभा चुनाव को शांतिपूर्ण संपन्न कराने को लेकर जिला प्रशासन द्वारा Jharkhand पश्चिम बंगाल के सीमावर्ती क्षेत्र में चेक पोस्ट बनाए गए हैं। जिला प्रशासन द्वारा राधानगर थाना क्षेत्र की राधानगर पंचायत अंतर्गत शिवानीपुर में बनाए गए चेक पोस्ट पर मंगलवार की सुबह चेक पोस्ट पर प्रतिदिन अधिकारी और पुलिस पदाधिकारी द्वारा सघन वाहन जांच अभियान चलाया जा रहा है। इसी दौरान एक पिकअप वैन से एक लाख अंठानवे हजार दो सौ रुपये बरामद किए गए हैं। कांग्रेस ने जारी की 40 स्टार प्रचारकों की सूची। Jharkhand विधानसभा चुनाव को लेकर कांग्रेस ने स्टार प्रचारकों की पहली सूची जारी कर दी है। इस सूची के अनुसार पार्टी ने 40 नाम निर्धारित करते हुए उन्हें स्टार प्रचारक बताया है। इन नेताओं के जिम्मे Jharkhand में कांग्रेस के उम्मीदवारों का प्रचार प्रसार होगा। बता दें, स्टार प्रचारकों में कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, सोनिया गांधी, राहुल गांधी, के सी वेणुगोपाल, गुलाम अहमद मीर, केशव महतो, कमलेश, राजेश ठाकुर, रामेश्वर उरांव, प्रदीप यादव आदि प्रमुख नेताओं के नाम शामिल है।
Jharkhand में पहले चरण की सीटों पर बासठ के नामांकन रद्द। Jharkhand विधानसभा चुनाव के पहले चरण की तैंतालीस सीटों पर नामांकन दाखिल कराने वाले 805 उम्मीदवारों में बासठ उम्मीदवारों के नामांकन पत्र रद्द हो गए हैं। अब इन सभी सीटों पर कुल सात सौ तैंतालीस उम्मीदवार चुनाव मैदान में रह गए हैं। इन सीटों पर उम्मीदवारों द्वारा बुधवार तक नामांकन पत्र वापस लिए जा सकेंगे। इसके बाद पता चलेगा कि किस सीट पर कितने उम्मीदवार चुनाव लड़ेंगे। इन सीटों पर तेरह नवंबर को मतदान होना है। बता दें, पहले चरण की कुल तैंतालीस विधानसभा सीटों में 16 सीट पर नामांकन दाखिल करने वाले सभी उम्मीदवारों के नामांकन पत्र सही पाए गए हैं। इनमें बड़कागांव, सिमरिया, चतरा, जुगसलाई, सरायकेला, मनोहरपुर, तोरपा, खूंटी, तमाड़, मांडर, सिसई, गुमला, सिमडेगा, कोलेबिरा, लातेहार तथा छतरपुर शामिल है। शेष विधानसभा क्षेत्रों में किसी न किसी उम्मीदवार का नामांकन पत्र विभिन्न कारणों से रद्द हुआ है। सरजू राय ने बताया, मुझे गिरफ्तार कराना चाहते थे बन्ना गुप्ता। पूर्व मंत्री और जमशेदपुर पश्चिमी विधानसभा क्षेत्र से एनडीए के प्रत्याशी सरजू राय ने कहा कि स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता की साजिश विफल हो गई है। वे चुनाव के दौरान उन्हें गिरफ्तार कराना चाहते थे। उन्होंने कहा है कि मंत्री के निर्देश पर उनके विरुद्ध दायर एफआईआर पर पीड़क कार्रवाई नहीं करने के अदालती फैसले पर उन्हें संतोष है। मंत्री ने अपने कार्यालय से भ्रष्टाचार के कागजात निकालकर उन्हें सार्वजनिक करने के आरोप में एफआईआर दर्ज कराया था। आनन फानन में पुलिस ने आरोप को सही करार देकर आरोप पत्र दाखिल कर दिया। बन्ना गुप्ता चाहते थे कि आरोप पत्र पर अदालत से वारंट ले लिया जाए और मुझे चुनाव के दौरान ही गिरफ्तार कर लिया जाए। अदालत द्वारा उनके विरुद्ध पीड़क कार्रवाई नहीं करने के निर्देश से स्वास्थ्य मंत्री की साजिश विफल हो गई है। सरजू राय ने कहा है कि कोविड कर्मियों को प्रोत्साहन राशि देने के सरकारी निर्णय की सूची में मंत्री बन्ना गुप्ता ने खुद का भी नाम जोड़ दिया था। अपने हाथों से बिल बनाकर उन्हें कोषागार में भी भेज दिया ताकि उन्हें प्रोत्साहन राशि उनके जमशेदपुर के रानी कुदर स्थित स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के खाते में भेज दिया जाए। पीएम मोदी 4 नवंबर को गढ़वा में। Jharkhand में आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Jharkhand आ रहे हैं। प्रधानमंत्री 4 नवंबर को गढ़वा में चुनावी सभा को संबोधित करेंगे। शहर के चेतना मैदान में चुनावी सभा का आयोजन होना है। इसको लेकर मंगलवार को पीएम मोदी के कार्यक्रम प्रभारी राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश, प्रमंडल प्रभारी उत्तर प्रदेश के परिवहन मंत्री दयाशंकर सिंह, पलामू सांसद बीडी राम, डीसी एवं एसपी ने कार्यक्रम स्थल का निरीक्षण किया है। इस मौके पर भाजपा नेताओं एवं जिले के कई अधिकारियों ने एक दूसरे से बात कर कार्यक्रम की रूपरेखा बनाई है। वहीं सभा स्थल पर बड़ी संख्या में श्रमिकों से साफ सफाई कराई जा रही है। राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश ने कहा है कि 4 नवंबर को गढ़वा में पीएम नरेंद्र मोदी का ऐतिहासिक कार्यक्रम होने वाला है। उसी के निमित्त आज हम यहां स्थल निरीक्षण करने आए हैं। पूरा पलामू प्रमंडल भाजपा क्लीन स्वीप करेगी।
स्क्रूटनी के बाद प्रत्याशी की संख्या इस प्रकार। स्क्रूटनी के बाद 743 उम्मीदवार चुनावी रण में बच गए हैं। पहले फ़ेज़ के चुनाव में कुल 805 प्रत्याशियों ने 1613 सेट में नामांकन दाखिल किया था। बता दें 30 अक्टूबर को प्रत्याशियों के नाम वापसी की अंतिम तिथि है। इसके बाद चुनावी दंगल में खड़े रहने वाले प्रत्याशियों के नाम पर अंतिम मुहर लग जाएगी। Jharkhand विधानसभा चुनाव के लिए नामांकन की स्क्रूटनी के बाद कोडरमा में 16, बरकट्टा में 23, बरही में उन्नीस, हजारीबाग में 24, बड़का गाँव में 28, सिमरिया में ग्यारह, चतरा में बारह, बागमारा में पंद्रह, घाटशिला में बारह, पोटका में सोलह, जुगसलाई में तेरह, जमशेदपुर पूर्वी में छब्बीस, जमशेदपुर पश्चिमी में अट्ठाईस, ईचागढ़ में तेईस, सरायकेला में सोलह, खरसावां में दस, चाईबासा में पंद्रह, मझगांवा में चौदह, जगन्नाथपुर में ग्यारह, मनोहरपुर में चौदह, चक्रधरपुर में बारह, तोरपा में तेरह, खूंटी में ग्यारह, तमाड़ में उन्नीस, रांची में बाईस, हटिया में अट्ठाईस, कांके में चौदह, मांडर में सत्रह, सिसई में अठारह, गुमला में उन्नीस, बिष्णुपुर में पंद्रह, सिमडेगा में पंद्रह, कोलेबिरा में उन्नीस, लोहरदगा में सत्रह, मनिका में ग्यारह, लातेहार में चौदह, पांकी में सोलह, डाल्टनगंज में चौबीस, विश्रामपुर में बीस, छतरपुर में चौदह, हुसैनाबाद में बीस, गढ़वा में बाईस और भवनाथपुर में सत्रह प्रत्याशी बचे हैं। बता दें तीस अक्टूबर को नाम वापसी के बाद प्रत्याशियों की संख्या तय हो जाएगी। धन्यवाद।